Friends, welcome to memory of bio. हम लोग प्लांट डाइवर्सिटी के सीरीज़ को पढ़ रहे हैं। सबसे पहले हम लोग पढ़ा टैक्सोनॉमी के बारे में, नोमेनक्लेचर के बारे में, अब हमें पढ़ना है क्लासिफिकेशन के बारे में। क्लासिफिकेशन पढ़ने के लिए सबसे पहले हमें यह मालूम होना चाहिए कि हम लोग प्लांट को क्यों डिफरेंट ग्रुप में क्लासीफाई करते हैं। तो इसका सबसे सिंपल सबसे सिंपल रीज़न यह है कि प्लांट को अगर हमें बहुत से प्लांट के बारे में स्टडी करना है तो ये हमारे लिए पॉसिबल नहीं है, ये काफ़ी डिफ़िकल्ट टास्क है। लेकिन अगर हम क्या करें, इन प्लांट को सेपरेट ग्रुप में रख दें और केवल ग्रुप के बारे में पढ़ें तो उस ग्रुप में कई ऐसे प्लांट होंगे जो कि कवर हो जाएँगे, तो हमारा जो स्टडी है वो आसान हो जाएगा। हम लोग डिफरेंट बहुत से प्लांट के बारे में कम टाइम में एनालाइज कर सकते हैं। इसलिए हम सिमिलरिटी एंड डिसिमिलरिटी के बिहाफ पर प्लांट को डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप में रखते हैं और उसे क्लासीफाई करते रहते हैं। हालाँकि जिस तरह से हमारी अंडरस्टैंडिंग बढ़ती है प्लांट के बारे में, उस प्लांट की क्वालिटी के बारे में हमें पता चलता है, मॉर्फोलॉजी के बारे में पता चलता है, हम उसमें और स्पेसिफिक होते जाते हैं और हम उन्हें डिफरेंट डिफरेंट हमारा इंप्रूवमेंट, हमारा क्लासिफिकेशन का बेसिक जो हमारा क्लासिफिकेशन का रूल है वो बनते अलग अलग डाइवर्ट अलग अलग बढ़ते रहता है, इंप्रूव करते जाते हैं और उन्हें डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप में क्लासीफाई करते जाते हैं। तो हम लोग देखते हैं कितने टाइप के क्लासिफिकेशन हम लोग कर चुके हैं, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन कितने टाइप के होते हैं या क्या मॉडिफिकेशन होते गया, किस तरह से यह क्लासिफिकेशन का इंप्रूवमेंट हुआ हमारे बॉटनी साइंस में। तो सबसे पहले जो क्लासिफिकेशन था, सबसे पहले जो बेसिक था हमारा क्लासीफाई करने का, वह था प्रैक्टिकल क्लासिफिकेशन। प्रैक्टिकल क्लासिफिकेशन सबसे अर्लीस्ट सिस्टम था किसी भी प्लांट को क्लासीफाई करने का। वह केवल इस चीज़ पे बेस्ड था कि हम लोग उस प्लांट का क्या यूज़ में लेते हैं, यूज़ के बिहाफ पर हम लोग प्लांट को क्लासीफाई करते थे। जैसे कोई प्लांट का प्रोडक्ट है जिसको हम लोग मेडिसिन के लिए यूज़ करते हैं तो उन सभी प्लांट को उस ग्रुप में रख देंगे। कोई ऐसे प्लांट है जिनका यूज़ केवल हम अपने जनरल रूटीन के लिए करते हैं, जैसे कि अपने टेबल्स को बनाने के लिए, अपने बेड्स को बनाने के लिए, जिनके लिए वुड्स को यूज़ करते हैं, उनको अलग ग्रुप में रख दिए। मैं केवल आपको एग्जांपल्स बता रहा हूँ। कोई कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिनको हम लोग अपने खाना बनाने के लिए यूज़ करते हैं, जैसे कि मसाले के लिए यूज़ करते हैं, तो उन्हें हम अलग ग्रुप में रख सकते हैं। जो कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिन्हें हम का फाइबर यूज़ करते हैं कपड़े के लिए, कॉटन, जूट, ये सब उन्हें अलग ग्रुप में रख देते हैं। यह बेसिक हो गया प्रैक्टिकल क्लासिफिकेशन का। इस क्लासिफिकेशन में किसी भी कैरेक्टर को स्पेशल इंपॉर्टेंस नहीं दिया जाता है। इस समय सभी कैरेक्टर सबके लिए इंपॉर्टेंट हैं, बस जिस बेसिस पर हम यूज़ करते हैं उसको अलग-अलग टाइप में क्लासीफाई करते जाते हैं। तो यह हो गया हमारा सबसे पहला क्लासिफिकेशन, जिसको बोलते हैं प्रैक्टिकल क्लासिफिकेशन। प्रैक्टिकल क्लासिफिकेशन के बाद हम लोग पढ़ते हैं आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन के बारे में। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लासिफिकेशन है, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं क्योंकि यहाँ पे बहुत ही बड़े साइंटिस्ट का नाम जुड़ा हुआ है इस क्लासिफिकेशन पे, तो हम लोग उसको बाद में पढ़ेंगे। लेकिन सबसे पहले यह बात करते हैं कि इस क्लासिफिकेशन में क्या होता है। तो इस क्लासिफिकेशन में हम लोग एक या दो मॉर्फोलॉजी कैरेक्टर के बिहाफ पर ग्रुप बनाते हैं, एक या दो मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर के बिहाफ पर ग्रुप बनाते हैं और उनके क्लासिफिकेशन को करते हैं। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पर भी किसी भी क्लासिफिकेशन को डिफरेंट या इंपॉर्टेंस नहीं दिया गया है किसी भी एक स्पेशल कैरेक्टर को। यहाँ पे वेजिटेटिव कैरेक्टर को, रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर को सेम इंपॉर्टेंट दिया गया है। आपके एन में आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन के बारे में केवल यही एक लाइन कही गई है कि यहाँ पर इक्वल वेटेज दिया गया है वेजिटेटिव एंड रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर को। ये तो आपको कंफर्म याद होना चाहिए, लेकिन उसके बाद भी कई चीज़ें ऐसी हैं जो इंपॉर्टेंस है। अगर आप अच्छे से पढ़ना चाहते हैं या गुड अच्छे मार्क्स स्कोर करना चाहते हैं तो आपको ये सब चीज़ें पढ़नी चाहिए जो कि एनसीईआरटी के थोड़ा बाहर है। तो आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन में एक या दो मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर को लेते हैं, किसी भी वेजिटेटिव एंड रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर को इक्वल इंपॉर्टेंस देते हैं, कोई ऐसा डिफरेंट वेटेज में नहीं है उनके। उसके बाद हम बात करते हैं लीनियस की। इसी क्लासिफिकेशन को यूज करते हुए लीनियस ने एक अपना प्लांट किंगडम का क्लासिफिकेशन दिया था, जिसको हम लोग अभी नहीं पढ़ते हैं, जो कि उस क्लासिफिकेशन में उन्होंने क्या किया था कि चौबीस ट्वेंटी फोर क्लासेस बनाए थी, जो कि मेनली रिप्रोडक्टिव पे ही बेस्ड था। ऐसा नहीं मैं बोल रहा हूँ वेटेज अलग होता है रिप्रोडक्टिव का और वेजिटेटिव का, लेकिन उन्होंने रिप्रोडक्टिव को यूज किया था। तो आप किसी भी मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर को यूज कर सकते हैं जिसमें उन्होंने रिप्रोडक्टिव को यूज किया था, जहाँ पर उन्होंने स्टेमन के बिहाफ पर 24 क्लासेस बनाया था, जिन्होंने, जिसमें उन्होंने एंजियोस्पर्म एंड जिम्नोस्पर्म को 23 क्लासेस में रखा था और एक सेपरेट क्लास बनाया था जो ट्वेंटी फोर्थ क्लास था, उसमें केवल फंगी, मॉसेस जितने भी बाकी अगर बाकी अदर बचे प्लांट, जैसे प्लांट के एल्गी, फंगी, मॉसेस, ये सब टेरिडोफाइट्स, ये सब उन्होंने उसमें रखा था, जिसको बोला गया था क्रिप्टोगैमी। और जिसमें उन्होंने जो 23 बचे बाकी उसमें जिम्नोस्पर्म थे और एंजियोस्पर्म थे, वहाँ पर उन्होंने स्टेमन के बिहाफ पे डिवाइड किया था उन्हें, और उसको बोला गया था ये फेनेरोगैम्स बोला जाता है, जिसको उन्होंने जेनरा प्लांटेरम नाम के बुक में रखा था। तो आपको पता होना चाहिए कि आपसे क्वेश्चन ये पूछ सकता है कि लीनियस ने किस क्लासिफिकेशन का यूज किया था, तो वो आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन था। उसमें क्या क्या था, 24 क्लासेस बनाए थे, ये पूछ सकता है किस बिहाफ पर, स्टेमन के बिहाफ पर बनाए थे। इसमें से 23 में जिम्नोस्पर्म एंजियोस्पर्म थे और बाकी एक में algae, fungi, mosses, bryophyta, pteridophyta सब कुछ था। ये एक सेकंड क्लासिफिकेशन हो गया आपका आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन। उसके बाद, बाद आता है आपका थर्ड क्लासिफिकेशन, जिसको बोलते हैं नेचुरल क्लासिफिकेशन। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यह है इस क्लासिफिकेशन का कि इसको बेस्ट क्लासिफिकेशन बोलते हैं। उसका रीज़न हम बाद में पढ़ेंगे, सबसे पहले जानना चाहिए कि इसमें होता क्या है। तो नेचुरल क्लासिफिकेशन में कभी भी एक या दो मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर को नहीं लेते हैं, यहाँ पे जितने भी पॉसिबल कैरेक्टर हैं सब कंप्लीट स्टडी करते हैं मॉर्फोलॉजी का और उस बिहाफ पर ग्रुप को बनाते हैं। इसको बेस्ट इसलिए बोला जाता है कि यहाँ पर सिमिलरिटी, डिससिमिलरिटी सब कुछ मैच किया जाता है और एक अच्छे तरह से मतलब एक जो कि कंप्लीट इंफॉर्मेटिव क्लासिफिकेशन हो जाता है, क्योंकि जिस इस ग्रुप के बारे में अगर आपको पता है कोई प्लांट किसी ग्रुप में आता है और वह ग्रुप अगर नेचुरल क्लासिफिकेशन के रूल से बनाया गया है तो उस प्लांट के बारे में आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी उस ग्रुप को बस पढ़ने से। लेकिन आर्टिफिशियल में केवल दो या तीन कैरेक्टर के बिहाफ पे बनाया गया था तो वह इतना इफेक्टिव नहीं था, इसलिए नेचुरल क्लासिफिकेशन को बेस्ट क्लासिफिकेशन बोलते हैं। और इसमें एक चीज़ एक्स्ट्रा और आई, इसमें फाइलोजेनी का भी हेल्प लिया गया। तो इस तरह से ये दो टाइप का हो गया, natural non phylogenic classification and second type का हो गया नेचुरल फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन। हालांकि जो फाइलोजेनेटिक वर्ड है सबसे पहले उसको लैमार्क ने यूज किया था, जो कि आप क्लास ट्वेल्थ के इवोल्यूशन चैप्टर में पढ़ेंगे। और ये सब चीज़ें फाइलोजेनी मतलब क्या होता है, इवोल्यूशनरी स्टडी। इवोल्यूशनरी रिलेशन के स्टडी को फाइलोजेनी बोलते हैं। तो इस क्लासिफिकेशन में इवोल्यूशनरी हिस्ट्री को भी यूज किया गया था। जैसे कि हमें पता है, हमने क्लास नाइन्थ में पढ़ा था, सबसे पहले थैलोफाइटा आता है, फिर ब्रायोफाइटा आता है, फिर टेरिडोफाइटा, फिर जिम्नोस्पर्म, फिर angiosperm. Angiosperm most advance plant है, उसमें भी सबसे पहले मोनोकॉट आते हैं, फिर सबसे पहले डाइकॉट आते हैं, फिर मोनोकॉट आते हैं। ये हो गया इवोल्यूशनरी उसका रिलेशनशिप। उसके बाद हम बात करते हैं, और इस तरह के क्लासिफिकेशन को हम लोग क्लेडिस्टिक क्लासिफिकेशन बोलते हैं। जो फाइलोजेनी के बिहाफ पे हो उसको बोलते हैं क्लासिस्टिक। ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। क्लेडिस्टिक क्लासिफिकेशन आपको याद होना चाहिए, एनसीईआरटी में हो या ना हो, ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जो क्लासिफिकेशन होता है उसको बोलते हैं न्यूमेरिकल क्लासिफिकेशन या फेनेटिक क्लासिफिकेशन। न्यूमेरिकल क्लासिफिकेशन नाम से क्वेश्चन ज़्यादा आता है, और फेनेटिक मतलब दोनों सेम नेम है, बस न्यूमेरिकल को ज़्यादा फोकस करना है आपको। देखिए ये सबसे मॉडर्न क्लासिफिकेशन है। इसमें हम लोग स्मार्ट टेक्निक को यूज करते हैं, कंप्यूटर को यूज करते हैं, जहाँ पे हम लोग कोडिंग करते हैं। जैसे हर कैरेक्टरिस्टिक का एक कोड बनाते हैं, उसको डाटा फॉर्म में स्टोर करते हैं। कम से कम इसमें थाउजेंड कैरेक्टर को पढ़ते हैं प्लांट के बारे में, जिसमें जितने भी ऑब्जर्वेबल कैरेक्टरिस्टिक हैं सब कुछ हम लोग स्टडी करते हैं, सिमिलरिटी डिसिमिलरिटी उनको लिखते हैं, एक डाटा प्रिपेयर करते हैं, उसके बाद उनके सिमिलरिटी को मैच करते हुए एक ग्रुप, ग्रुप बनाते हैं, इसमें मैक्सिमम कैरेक्टरिस्टिक मैच करते हैं, जिससे ये भी काफ़ी अच्छा क्लासिफिकेशन होता है और यहाँ से काफ़ी ईजी हो जाता है किसी भी प्लांट के बारे में स्टडी करना। तो सब इन सब चीज़ों को यूज़ करके क्लासिफिकेशन को बनाया गया था। देखिए जो हमारा क्लासिफिकेशन था ये आपका नेचुरल क्लासिफिकेशन, इसमें इक्वल इंपॉर्टेंस नहीं दिया गया था। इसमें रिप्रोडक्टिव को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं एज कंपेयर टू वेजिटेटिव के, लेकिन हमारे नेचुरल में सबको सेम इंपॉर्टेंट देते हैं। सो I hope आपको क्लासिफिकेशन वाला टॉपिक समझ में आ गया होगा। आगे वीडियो कंटिन्यू होगा, आप इसके नेक्स्ट टॉपिक को भी देख सकते हैं। और आपने अभी पिछला वीडियो नहीं देखा नोमेनक्लेचर के बारे में, हमारे टेक्सोनॉमी के बारे में, एपीडी कंडेलो के रूल्स के बारे में, तो आप उन्हें भी देख सकते हैं। So thanks for watching the video, please subscribe the channel memory of bio.